लोकसभा चुनाव के लिहाज से पूरे देश में आदर्श आचार संहिता लागू है। तीन चरणों के मतदान भी संपन्न हो चुके हैं, बाकी बचे चार चरणों के लिए नामांकन की प्रक्रिया भी चल रही है। इसी बीच सोशल मीडिया पर वायरल एक वीडियो खूब चर्चा में है। असल में यह वीडियो चंदौली का है। बसपा से उम्मीदवार सत्येंद्र कुमार मौर्य बीते दिन नामांकन करने कलेक्ट्रेट पहुंचे। पुलिस की बैरिकेटिंग लगी हुई थी। बैरिकेटिंग देखते ही नेताजी घबरा गए। कमर में रखी पिस्टल जमीन पर गिर गई। नेताजी तो घबरा गए, जिसके बाद उनका एक सहयोगी पिस्टल लेके 200 मीटर के दायरे से बाहर गया, जिस पर Satyendra Maurya ने कहा, नामांकन का समय बीत रहा था तो जल्दबाजी में पिस्टल भी साथ आ गई। बाद में इस घटना को लेकर एडिशनल एसपी विनय कुमार सिंह का बयान सामने आया है। देखिए क्या कहते हैं विनय सिंह।
लोकसभा सामान्य निर्वाचन में नामांकन के दौरान आज एक दल विशेष के प्रत्याशी नामांकन दाखिल करने आए थे। वो अपने साथ लाइसेंसी पिस्टल कैरी कर रहे थे। नामांकन स्थल से 200 मीटर की दूरी पे जहां हमने डीएफएमडी और चेकिंग फ्रेस्किंग की टीम लगा रखा था, इन लोगों ने सतर्कतापूर्वक चेक किया तो उनके पास लाइसेंसी पिस्टल मिली। जब उसका हमने लाइसेंस चेक कराया और असलाह नंबर से मिलान किया गया तो उनकी लाइसेंसी पिस्टल सही है, मतलब उसका लाइसेंस इशू हुआ है। और उनको हम लोगों ने हिदायत देके उनका असलाह उनके पक्ष में रिलीज कर दिया है कि इसको आदर्श आचार संहिता के दौरान आप कैरी नहीं करेंगे।